हाई फ्रेंट्स आज आपको हम ग्राप्टिंग के एपिसोड में आज बड़ ग्राप्टिंग किस प्रकार की जाती है वह बताने जा रहे हैं तो मित्रों देखेगा कि बड़ के लिए बड़ ग्राप्टिंग के लिए जो सायन है और किस प्रकार का चाहिए तो मित्रों यहां सायन दिखेगा आईसी बढ़ चाहिए सायन पर जो की फ्लेस आउट करने वाली हो या तो निकल चुकी हो फ्लेस आउट का मतलब जो निकलने के मार्क पर हो तो जैसी फोड़े फुंसी होते हैं उस प्रकार का स्वेलिंग पोर्शन चाहिए बढ़का तो वहां बेस्ट होती है तो उसे हम किस प्रकार निकाले मैं स्टार्टिंग में निकालकर आपको बता है कि उसमें हाड उट के साथ में निकालने का और बाद में हाड उट को इस प्रकार खीचके निकालने का देखेगा हाड उट अलग है और जो तो यहां कितना डिस्टन्स पे चाहिए, इसका लेंग कितना चाहिए, तो इसका लेंग लगभग आख, जो बढ़ है, आई, आई से उपर, आख से उपर आपको लगभग, आदा सेंटीमीटर उपर, आदा सेंटीमीटर नीचे है, एक सेंटीमीटर उपर है, एक सेंटीमीटर नीचे इतना distance आपको लेना है यह देखेगा तो आब इसे हमें एक से दो साल जो पुरानी टहनिया है एक साल लगबाग जिसकी बार्क ग्रीन हो उस बार्क ग्रीन पे आपको टी बनाना है टी से पहले horizontal cut आडी cut मारना है और बात में एक खडी cut मारना है और वहां चाकू का cut कह अधित में सनॏ फिसकी बणर तक जाना चाहीए डीप खोल जिसे कहते है गहरा से हाट उड़ तक जाना चाहे तो डबल क्यार कर के मा striving का एल दीजय का धारदार ना हो नाइफ, उसके टीप से, टोक से, जो बारक है, उससे तो ना धीला कर लीजिएगा, अब धीला किसलिए, कि वहाँ पर हमें आख डालने की, आख डालने की, आख बढ, आई बढ, उसके अंदर सिफ्ट करने के, यह देखेगा, किस प्रकार धीर से चाकू का टी इसा इंसर्ट करने का है, मित्रो, देखेगा, इस परकार, यहां बहुत डेलिकेट वर्क होता है, नाजूक वर्क होता है, शार्प नाइफ का यहां इस्तमाल नहीं करने का है, इसमें ख्याल में रखाए, सिर्फ बढ निकालते हैं वक्ते ही, आपको एकदम थीन पतले वाल यहां तो कीचन में एकदम धारदार बाला नहीं हूं इस्तमाल करने का, ब्लंट बोथर जिसमें धार नावा ऐसे चाक को इस्तमाल कीजिगा, यह देखेगा, हम इसमें बढ डाल रहे मित्रो, यहां सेम बढ हम गुलाप में भी करते हैं, सेम बढ हम संत्रे के भी कलम करने के इस्तमाल करते हैं, सेम इसे टी ग्राप्टिंग करते हैं, हमने यहां बेर के ग्राप्टिंग में भी हमारे वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर देखेगा, तो मित्रो मेरे वीडियो प्लेलिस्ट में आप अगर से जाकर देखेंगे, तो बेर का ग्राप्टिंग है टी और यह टी कितना बड़ा बनाने का मित्रो तो हमने जैसे का अगर से बड़ निकाला हुआ है लगबाग तो आपको दो सेंटीमेटर का ही बड़ के आकार का टी मारने का है तो इस प्रकार आपको बड़ सीप्ट करने के मित्रो और आपको बड़ सीप्ट करने के वह ग्राप्ट करने के जो पत्ते हैं वह कट कर लीजिएगा ताकि आपको जो जो टेप अपन वाइंड करते हैं बानते हैं तो उसमें तकलिब ना हो तो मित्रो इसके लिए आपको mm का polythene इस्तमाल करने का ताकि हम जब इसे पूरा completely बढ़ के उपर से भी polythene हम लपेटेंगे लेकिन शिर्फ एक बार और बाकी जगह दो बार तिन बार भी आप लपेट सकते है क्योंकि 30 दिन के बाद में आपको यहां सक्षे सुवा के निवा यहां आपको पता चल जाएगा और 30 दिन के बाद में आपको जो बढ़ के उपर से जो पॉलितिन गया उसे हलके से आपको स्वी जो निडल कहते हैं या तो अलपीन से टाचनी कहते हैं उसे थोड से जिल्ली को फार दिजिएगा शिर्फ जिल्ली वह बढ़ के उपे जिल्ली को तो मित्रो इस प्रकार यहां बड अगर से आपकी ग्रीन है 30 दिन तक कंसिडर करो तो आप बड के उपर से जो ब्रैंचेस है वो पूरी कट कर दीजेगा ताकि पूरा फूड मट्रियल यहां बड को मिलेगा और इसकी ग्रोध स्पीड ली होगी तो मित्रो इसका ले नेका है जैसे कभी-कभी बड ग्रोध होने लगती है मित्रो तो इस पर इंसेक्स हमला करते है इसलिए जो इंसेक्टि साइड है नीम का तेल है या निमका काड़ा है वहाँ आप इस पे इस्प्रे करते रहिएगा ताकि नई ग्रोथ की जो बडस है उन्हें एक कीटा खा न सके तो मित्रो इस प्रकार अगर ज़े आपको वीडियो मेरा पसंद आए हो तो लाइक कीजेगा और सब्क्राइब करने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजेगा आपको आपके प्रशनों के उत्तर देने के मैं कोशिश करूँगा ठैंक यू वन्स अगेन तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते सभी चीजे